नमस्कार, capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर दिल्ली शराब घोटाले से जुड़ी हुई आपको बता रहे हैं, जहां Arvind Kejriwal की जमानत को लेकर Supreme Court में सुनवाई चल रही है। Arvind Kejriwal ने CBI की गिरफ्तारी को Supreme Court में चुनौती दी है, जिसको लेकर Kejriwal की तरफ से अभिषेक मनु सिंघवी ने घंटे भर तक दलीलें दी है। Kejriwal की जमानत को लेकर अभिषेक मनु सिंघवी ने कई तरह की दलीलें दी और कहा कि जल्द से जल्द Arvind Kejriwal को छोड़ देना चाहिए, क्योंकि उनका इरादा बस ये है कि Kejriwal को जेल में रखा जाए, इसीलिए ही CBI ने Kejriwal को गिरफ्तार किया है। और एक बार फिर से अभिषेक मनु सिंघवी ने कहा कि ये एक इंश्योरेंस अरेस्ट है। साथ ही ये भी कहा कि तमाम जो लोग हैं, जैसे कि manish sisodia हो, k kavitha हो, विजय नायर हो, तमाम इन लोगों को Supreme Court ने जमानत दे दी है, तो आखिर क्यों Arvind Kejriwal को जेल में रखकर परेशान किया जा रहा है। तो वहीं CBI भी Arvind Kejriwal की जमानत का खुलकर विरोध कर रही है। तो Supreme Court में क्या कुछ चल रहा है, तमाम बड़ी अपडेट आपको बताएंगे। मेरे साथ जुड़े हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Kejriwal की जमानत को लेकर Supreme Court में क्या कुछ चल रहा है?
देखिए, माहौल बदल रहा है Kejriwal के लिए, क्योंकि सिंघवी साहब जो कुछ भी दलील दे रहे हैं वो दलील एक बहुत ही अहम पहलू को इग्नोर कर रहा है कि इस दौरान chargesheet जो है वो दायर कर दिया गया है। chargesheet में बड़े-बड़े खुलासे हुए हैं। उस खुलासे से ये मालूम चल रहा है कि Kejriwal को इंश्योरेंस अरेस्ट नहीं किया गया है, बल्कि ये गुरु घंटाल है। इसके वजह से ये पूरा का पूरा घोटाला को अंजाम दिया गया है। इसके कहने के मुताबिक, इसके आदेश पे इनके लोगों के द्वारा इनकी पार्टी के लिए और इनके वो तथाकथित वो प्रधानमंत्री बनने के सपने को पूरा करने के लिए ये घोटाला को अंजाम दिया गया कि लगातार पैसा जो है वो आता रहे। इंश्योरेंस अरेस्ट नहीं है, शराब घोटाला एक इंश्योर्ड इनकम का जरिया Arvind Kejriwal ने अपने लिए तैयार किया था। खैर, दो बजे के बाद फिर सुनवाई होगी। बहुत लंबी बहस वो करते चले गए, आर्गुमेंट्स पे आर्गुमेंट्स देते चले गए। तो एसजी राजू ने कहा कि my Lord, हमको भी उतना ही टाइम दीजिएगा। एक तो स्पेशल ट्रीटमेंट इनको मिल ही रहा है कि हर बार तुरंत तुरंत सुनवाई के लिए जो है टाइम मिल जाता है। जज साहब भी इस बारे में एक बार टिप्पणी कर चुके हैं कि मिस्टर सिंघवी, आपको तो बहुत ही जल्दी जल्दी सारा कुछ हो जा रहा है, ये ऐसा कोई आम लोगों के लिए मिलता है क्या? आम आरोपी के लिए इस तरह की सुविधाएं नहीं है देश में, ये तो पूरा देश देख रहा है। अब क्या आर्गुमेंट्स है?
मनु सिंघवी साहब क्या कह रहे हैं, क्या दलीलें दी रही दे रहे हैं। पहली दलील इनकी ये है कि जो एक एस्टैब्लिश्ड ट्रेडिशन है कि एक ही केस में अगर बहुत सारे लोग गिरफ्तार हो गए हैं, एक को मिलता है तो धीरे-धीरे सबको वो मिल जाता है। तो ये जो है वो कह रहे हैं कि देखिए मनीष सिसोदिया छूट गया, संजय सिंह छूट गया, विजय नायर को भी आपने छोड़ दिया, ये सब लोग छूट गए हैं और सिर्फ हमारा मुख्यमंत्री जो है Kejriwal जो है वो फंसा हुआ है, तो छोड़ दीजिए। दूसरी दलील इनकी दे रहे हैं कि देखिए ईडी के केस में जिसमें बेल मिलना बड़ा मुश्किल है, उसमें हमें इंटरिम बेल जो है वो मिल गया है, तो ये भी सीबीआई वाला जो है वो इसमें भी बेल दे दीजिए। लेकिन सवाल क्या है? सवाल दो तरह के एप्लीकेशन का है। ये जो प्ली इन्होंने किया है वो कि एक सीबीआई ने जबरदस्ती इलीगल तरीके से गिरफ्तार किया और दूसरा कि भाई आप उसको बेल दे दीजिए। तो दोनों ही चीजों के ऊपर Supreme Court आज फैसला सुनाएगी या आगे टाला जाएगा, क्या आज राहत मिलेगी नहीं मिलेगी, क्योंकि इसके आसार तो कम नजर आ रहे हैं। उसके कारण बहुत सारे हैं। पहली चीज कि जब आप ये कहते हो कि भाई गिरफ्तारी इलीगल है, तो एएसजी की तरफ से भी कहा जा रहा है कि भाई हाईकोर्ट ने इस सारे मामले को बाकायदा देखा, परखा, जाना, समझा और उसके बाद ये फैसला लिया गया है, तो इसका मतलब है कि आप इसमें जो है इंटरफेयर ना करें तो बेहतर है। नंबर टू, कोर्ट के अंदर क्या कहा गया कि सिंघवी साहब ये, अच्छा एक बात और इसमें समझने की बात है कि कल एक आंसर जो है सीबीआई की तरफ से डाला गया कि ये मामला सुनने के लायक नहीं है, उसके ऊपर अभी दलील लंच के बाद जो है दो बजे के बाद जब मामला आएगा तब उसके ऊपर सुनवाई होगी। लेकिन एएसजी साहब ने क्या कहा, high court's order is well written and does not require interference. ASG Raju जज साहब को Supreme Court के कह रहे कि बहुत कायदे से लिखा हुआ चीज है, इसमें इंटरफेयर नहीं करना चाहिए Supreme Court को। Despite the chargesheet being filed, क्या अब तो chargesheet भी फाइल कर दिया गया है, Kejriwal wants the Supreme Court to decide on bail without considering it. और ये जो मनु सिंघवी साहब आपसे करवाना चाह रहे हैं वो ये करवाना चाह रहे हैं कि chargesheet तो दायर हो गया है, लेकिन Supreme Court उस chargesheet के ऊपर आंखें अपनी बंद कर ले, उसको कंसीडर ना करे। तो इसलिए एएसजी राजू कह रहे हैं कि भाई अगर आपको बेल देना है या कुछ फैसला सुनाना है, इंटरफेयर भी करना है, तो जरा chargesheet को आप संज्ञान में लें, तब आपको यह समझ में आएगा कि इसका रोल क्या है। क्योंकि मनु सिंघवी साहब ये कह रहे हैं कि देखिए दो साल पहले जब एफआईआर दर्ज हुआ, एक केस की शुरुआत हुई, मेरे Arvind Kejriwal का इसमें नाम नहीं था, एक सिर्फ मंगूटा के बयान के ऊपर हमारे क्लाइंट का नाम डाला गया और उसके बाद उसके बाद गिरफ्तारी की गई। कोई सबूत नहीं है, कोई इसके ऊपर आरोप नहीं है, सिर्फ बयान के आधार पे आपने उसको गिरफ्तार कर लिया।
जी, अभिषेक मनु सिंघवी कह रहे हैं कि सिर्फ जेल में रखने के लिए गिरफ्तारी हुई है,
तो ये सारी चीजें हैं। तो यही एएसजी राजू कर रही, जो मैं कह रहा हूं कि माहौल बदल रहा है। सवेरे से ऐसा लग रहा था कि जब मनु सिंघवी साहब बोले चले जा रहे थे तो लग रहा था कि आज तो जो है वो Kejriwal आएंगे, हैं, Kejriwal जो है वो छूटेंगे।
जमानत
लेकिन ये जो नया पॉइंट जो उठाया गया है कि प्लीज कंसिडर chargesheet, और अगर chargesheet को कंसिडर नहीं किया जाता है तो अलग तरह के सवाल उठेंगे Supreme Court के ऊपर, which as a legal matter could cause significant issue. और अगर आपने chargesheet को बिना संज्ञान में लिए हुए कोई फैसला लिया तो बहुत सारे लीगल इश्यूज उठ जाएंगे माय लॉर्ड। ये Supreme Court को कहा गया है और ये आखिरी में कहा गया, जिसके बाद Supreme Court ने कहा कि भाई हम दो बजे के बाद इसकी सुनवाई करेंगे। ASG Raju criticized as an example of legal adventurism. ये बहुत बड़े शब्द का इस्तेमाल किया है कि यहां जो कुछ भी हो रहा है कि chargesheet दायर कर दिया गया है, आरोप जो है तय हो गए हैं, इन लोगों को नोटिस भी दे दिया गया है, लोअर कोर्ट ने नोटिस दिया रखा है, नौ तारीख को इन लोगों को पेश होना है इस केस के ऊपर। अब ये सारी चीजें संज्ञान में लेने के बावजूद अगर आप गिरफ्तारी और सारी चीजों के ऊपर लेकर के अगर आप कोई फैसला सुनाएंगे तो इसका मतलब ये है कि ये लीगल एडवेंचरिज्म की बात है कि जो काम नहीं कोर्ट को करना चाहिए उस टेरेन में आप जाकर के काम कर रहे हैं। लेकिन जब ये बात एएसजी राजू ने कहा तो Supreme Court की तरफ से क्या कहा गया? Justice Kant said that ordinarily chargesheet is considered a change in circumstances. यही मैं कह रहा हूं कि अगर chargesheet आ गया तो माहौल बदल गया, कारण फिर जो आरोपी है उसका रोल क्या है, क्योंकि chargesheet को कोर्ट ने एक्सेप्ट कर लिया है, समन भी कर दिया है, तो ये एक डिफरेंट सिचुएशन क्रिएट हो गया है।
समन भी कर दिया है।
ASG Raju responded that usual procedure involves not having numerous hearings and questioned whether the High Court can decide on bail without reviewing the charge sheet. और इसीलिए कि अब इसके ऊपर तो चार्जशीट को रिव्यू करना पड़ेगा, तभी आप बेल के बारे में उसके ऊपर आप ये कर सकते हैं, ये काम हाई कोर्ट कर सकता है। He emphasize that the document must be considered, और ये जो चार्जशीट है इसको अब कंसीडर करना चाहिए। तो इसका मतलब ये है, लंच के पहले तक तो ऐसा लग रहा था कि चौके छक्के मारे जा रहे थे मनु सिंघवी साहब। अजीब विडंबना है ये भी, आप देखिए। अभी अभी शपथ लिया है उन्होंने, राज्यसभा पहुंच गए हैं मनु सिंघवी साहब कांग्रेस पार्टी की टिकट से। कांग्रेस पार्टी बाकायदा इस केस की मेन कंप्लेनेंट है। ये जो अजय माकन साहब हैं, उन्होंने ही ओरिजिनल कंप्लेंट किया। ये सारे लोग कांग्रेस पार्टी कंप्लेंट भी कर रही है और कांग्रेस पार्टी के नेता उसको कोर्ट में डिफेंड भी कर रहे हैं। ये समझ के परे है। हालांकि बहुत सारे लोगों ने कहा, या अधीर रंजन चौधरी ने कहा कि भाई ये जो कपिल सिब्बल और ये बाकी लोग जो हैं, जो कांग्रेस के जो साथ जुड़े हुए लोग हैं, इंडी गठबंधन से जुड़े हुए लोग हैं, वो कोर्ट में जाकर के ऐसी ऐसी चीजें कर देते हैं जिसका खामियाजा भुगतना पड़ता है। तो खैर दो बजे फिर से,
खैर क्या लगता है Kejriwal आएंगे या नहीं आएंगे?
देखिए मुझे तो लग रहा है कि अब जब जज साहब खुद ही कर रहे हैं कि चार्जशीट को अब कंसिडर करना पड़ेगा, जिससे लीगल मैटर, और चार्जशीट के, के, के बगैर आप अगर उसको कंसिडर किए बगैर इस केस के ऊपर कोई फैसला लेते हैं, Kejriwal को छोड़ते हैं, तो ये तो एएसजी साहब कह ही रहे हैं कि लीगल एडवेंचरिज्म हो जाएगा। ये कोई सही दिशा में ये केस फिर नहीं जा पाएगा।
जी धन्यवाद सर अपडेट के लिए। तो कह सकते हैं कि सीबीआई ने जो चौथी चार्जशीट दाखिल की थी वो अब Arvind Kejriwal के लिए मुसीबत भरा हो गया है, क्योंकि कोर्ट ने सीबीआई की चार्जशीट को संज्ञान में भी ले लिया गया था और सभी आरोपियों को समन भी जारी कर दिया गया था। तो ऐसे में Kejriwal के लिए एक नई मुसीबत खड़ी हो गई है Supreme Court में। हालांकि जमानत को लेकर जमकर बहस तो चल रही है, लेकिन देखना होगा कि आज Supreme Court की तरफ से Arvind Kejriwal को लेकर क्या कुछ फैसला सामने आता है। Kejriwal को बेल मिलती है या जेल में ही रहना होगा, तमाम अपडेट आपको बताएंगे। इस खबर में फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं पूजा, capital TV.